जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों सुबह के चार बजे और हम लोग शुरू कर रहे हैं ऐनीलीनऔरफ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। बच्चों फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया आपने पढ़ी है तो एक सवाल आता है डिफरेंट एग्जाम में, चाहे वो आपके किसी भी क्लास का हो, अगर फ्रीडल क्राफ्ट वहां पे कोर्स में है तो ये क्वेश्चन तो आप जानिए एग्जामिनर आपको देगा, क्योंकि वो सोचता है कि बच्चा इसमें जरूर फंस जाएगा। लेकिन हम ये मंसूबा कामयाब नहीं होने देंगे, आपको फंसने नहीं देंगे, क्योंकि अब आ गया है Chemistry Junction, तो काहे की टेंशन। पहले जानते हैं फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया के बारे में। फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन व एसाइलेशन अभिक्रिया के द्वारा बेंजीन या प्रतिस्थापी बेंजीन में एल्काइल व एसाइल समूह क्रम से प्रवेश पाते हैं। बच्चों फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया दो प्रकार की होती है, पहली होती है फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन और दूसरी कहलाती है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन अभिक्रिया। क्या यह आपको स्पष्ट है? तो इस अभिक्रिया के द्वारा एल्काइलेशन में हम लोग लगाते हैं एल्काइल समूह बेंजीन के अंदर, और एसाइलेशन फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन अभिक्रिया में लगाते हैं हम लोग एसाइल समूह बेंजीन के अंदर। अब मैं आपको ये एक एग्जाम्पल के द्वारा स्पष्ट करता हूं। तो देखिए यहां पे हमने दो अभिक्रिया ली है। आप जानते हैं बेंजीन का रासायनिक सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स। क्या ये क्लियर है आपको? लेकिन सर यहां पे ये दो कंपाउंड हमने लिए हैं, पहला हमारा बेंजीन है, लेकिन बेंजीन का फॉर्मूला देखिए जहां पे आप देख रहे हैं यहां पे क्या है, कार्बन, कार्बन, छह कार्बन की बनी हुई बेंजीन रिंग है और हर एक कार्बन के ऊपर क्या हुआ है, एक एच लगा हुआ है, तभी तो फॉर्मूला बना है हमारा सी सिक्स एच सिक्स। क्या है आपको स्पष्ट है? अब आप देखिए यहां पर इस बेंजीन में किसी भी एच को हमने यहां पे इस एच को प्रतिस्थापित कर दिया है मिथाइल समूह से। क्या आपको स्पष्ट है? तो बेंजीन में, तो बेंजीन में बच्चों H को प्रतिस्थापित करके सी एच थ्री आ गया है और बेंजीन बन गई है मिथाइल बेंजीन। ये जो मिथाइल है ये एल्काइल समूह का एक उदाहरण है। इथाइल, मिथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, ये सब कहलाते हैं एल्काइल समूह। तो बेंजीन में आ गया है एल्काइल समूह, या यहां पे बोल सकते हैं मिथाइल समूह आ गया है H को प्रतिस्थापित करके, H को हटा के। तो ये अभिक्रिया कहलाती है फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन। क्लियर है? दूसरे वाला जो नीचे उदाहरण दिया हुआ है बच्चों, आप देख सकते हैं बेंजीन नहीं है, क्योंकि बेंजीन का रासायनिक सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, ये है C six H five C H three, क्योंकि यहां पे बेंजीन को एच को हटा के कोई जब दूसरा समूह आ जाता है तो वह कहलाती है प्रतिस्थापी बेंजीन। स्पष्ट हुआ आपको? तो पहले वाले में हमने बेंजीन का किया फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, ये देखिए यहां पे लिखा हुआ है दूसरे वाले उदाहरण में हमने प्रतिस्थापी बेंजीन मिथाइल बेंजीन लिया और मिथाइल बेंजीन में हमने करा दिया फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन। एल्काइलेशन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बेंजीन में किसी भी एच को हटा के आ जाता है एल्काइल समूह। एल्काइल कौन सा है? यहाँ पे C2H5 आया है, इसको बोलते हैं इथाइल। क्लियर है आपको? तो नाम क्या हो जाएगा? इथाइल मिथाइल बेंजीन। समूह ऐसा लगा होता है जैसे कि हमारा एल्काइल ग्रुप लगा है तो वह ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे भेजता है, ये भी ऑर्थो कहलाती है। तो यहाँ कहीं पर एक जगह आप एच को हटा के इथाइल समूह यहाँ पे लगाएंगे तो देखिए ये ऐसा दिखाई पड़ेगा और पैरा पे लगाएंगे तो ऐसा दिखाई पड़ेगा। ये यहाँ पे मुख्य होगा क्योंकि यहाँ पे जगह कम होती है, जिसकी वजह से यहाँ पे प्रतिकर्षण होता है, तो गौण बनेगा, कम बनेगा, ये मुख्य बनेगा। तो ये आपको स्पष्ट हो गया होगा। तो यहाँ पे हमने बेंजीन और प्रतिस्थापी बेंजीन में फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन किया तो हमको ये मिला स्पष्ट। हमने बेंजीन लिया हुआ है और यहाँ पे उदाहरण है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन का, तो उसके लिए C S three C O C L और A L C L three लिया हुआ है, ये आप जानते हैं। इसका लिंक मैं आपको वीडियो में दे दूंगा, वहां पे फ्रीडल क्राफ्ट आप एल्काइलेशन और एसाइलेशन स्पष्ट रूप से समझ पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने H को प्रतिस्थापित कर दिया है एसाइल या एसिल ग्रुप के द्वारा। ये C O C S three group acyl group कहलाता है, जिसने H को यहां से प्रतिस्थापित करके उसके जगह पे प्रवेश पाया है। अब इसका नाम हो जाएगा एसिल या एसिटाइल बेंजीन। क्लियर है? लिया था बेंजीन, क्या बन गया? एसिल या एसिटाइल बेंजीन, क्योंकि यहां पे प्रवेश आ गया है, प्रवेश पाया है C O C S three. तो बच्चों ये दो उदाहरण हमने ऊपर लिए, पहले वाला फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन का और दूसरा फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन का। ये आपको तो पहले से ही स्पष्ट होगा, आज फिर हमने आपको यहाँ पे पुनरावर्ती करा दी है। जो ये ऐनीलीन की संरचना है आप देख सकते हैं, बेंजीन के ऊपर जब NH2 समूह लगा होता है तो इसको बोलते हैं अमीनो बेंजीन और इसका सामान्य नाम होता है ऐनीलीन, याद रखिएगा। क्लियर है आपको? अब हम लोग यहां पे देखिए क्या करा रहे हैं, हमने ऐनीलीन लिया C S three C L और A L C L three के साथ इस अभिक्रिया के मिश्रण को गर्म किया, जिससे हमको ये दो उत्पाद मिलेंगे। ऑर्थो पोजीशन पे हमने लगा दिया मिथाइल समूह, क्लियर है आपको? और दूसरा आपने लगाया होगा पैरा पोजीशन पे सी एस थ्री ग्रुप, यही तो बनाया होगा आपने। ये कहलाता है क्या? फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, क्योंकि मिथाइल समूह आप लगा रहे हैं बेंजीन में, यहाँ बेंजीन नहीं है ऐनीलीन है, तो यहाँ पे ऐनीलीन में आपने ऑर्थो और पैरा पोजीशन में मिथाइल समूह लगाया होगा और आप खुश हो गए होंगे। अगर मैं कहूं कुछ ऐसा, ये लीजिए, तो आपको लगेगा कैसा, सर ये कौन सी बात हुई, मतलब आप कुछ भी काट दोगे? अरे नहीं बेटा, ये अभिक्रिया संभव है ही नहीं। अगर आपने ऐसा बना दिया है और अगर आप ऐसा सोचते हैं तो वो गलत है, मिथ्या है। हम्म, चलो देखते हैं। अब जानते हैं ऐसा क्यों हुआ। बच्चों जो हमारा ध्यान से देखिए, जो हमारा ऐनीलीन है इसके पास आप देख पा रहे हैं नाइट्रोजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन युग्म है, ये कहलाता है एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म।
एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म, एकांकी माने अकेला, इलेक्ट्रॉन युग्म, युग्म माने जोड़ा। तो ये जो इलेक्ट्रॉन का जोड़ा है ये अकेला है, ना बॉन्ड बनाने में प्रयोग हो रहा है और ना ही कोई इस पे बंधन है। तो बच्चों ये उन्मुक्त है और ये गाना गाएगा, इधर चला मैं उधर चला। तो आप जानते हैं A L C L three जो होता है ये लुईस अम्ल का उदाहरण है और ऐनीलीन जो है लुईस क्षार का उदाहरण है। जिन बच्चों ने लुईस अम्ल और क्षार सिद्धांत को पढ़ा है उनको स्पष्ट हुआ होगा A L C L three एक ऐसा रासायनिक पदार्थ होता है जिसमें एल्यूमिनियम जो यहाँ पे केंद्रक परमाणु है, केंद्रीय परमाणु Al, इसका अष्टक पूरा नहीं होता है। Cl का तो अष्टक पूरा है, एल्यूमिनियम का अष्टक पूरा नहीं है, आधा अधूरा है, होना चाहता है पूरा क्योंकि यह है आधा अधूरा। क्लियर है? ये जो हम दिखा रहे हैं ऑरेंज कलर से, ये इसका पी कक्षक है। पी कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो देने वाला कौन? वेरी गुड। लेने वाला कौन? Very good. तो A L C L three यहाँ पे लुईस अम्ल है क्योंकि एल्यूमिनियम का अष्टक अपूर्ण है, इसको दो इलेक्ट्रॉन की तलाश है। ये किसके पास है? ऐनीलीन के पास है। तो जब अब अभिक्रिया में फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन कराइए या फिर एसाइलेशन कराइए, अगर आप A L C L three की उपस्थिति में C S three C L लेते हैं तो ये एल्काइलेशन कहलाएगा, और अगर आप C S three C O C L लेते हैं तो ये एसाइलेशन कहलाएगा। लेकिन दोनों ही अभिक्रिया में क्रॉस आएगा, यानी अभिक्रिया नहीं होगी। काहे नहीं होगी? तो देखो बच्चों, एन एच टू ने, ऐनीलीन ने अपना इलेक्ट्रॉन युग्म दे दिया है एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ में, जिससे आपका यहां पे बन गया है एनिलीनियम एल्यूमिनियम क्लोराइड लवण। यहां पर आपका जो उत्प्रेरक होता है वह आपके, ये देख रहे हैं यहां पे, जी हां, जो आपका ऐनीलीन है उसके साथ में एल्यूमिनियम क्लोराइड अभिक्रिया करके लवण बना लेता है, और ये लवण बना के अब हो जाता है ऐनीलीन आपका अक्रियाशील, यानी कि अब सी एस थ्री सी एल या C S three C O C L का अभिक्रिया नहीं होगा ऐनीलीन के साथ। वो इसलिए नहीं होगा क्योंकि, क्योंकि ऐनीलीन जो होती है वो लुईस क्षार की तरह व्यवहार करती है, एल्यूमिनियम क्लोराइड लुईस अम्ल की तरह व्यवहार करता है, दोनों में अभिक्रियाएं हो जाती हैं और आपका ऐनीलीन जो है वो ऐनीलीन नहीं बचता है बल्कि वह परिवर्तित हो जाता है एनिलीनियम एल्यूमिनियम क्लोराइड में। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपको कोई ऐनीलीन देता है और वो कहता है कि फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन या फिर एसाइलेशन अभिक्रिया में क्या उत्पाद बनेगा, तो वहां पे बन, बोलिएगा कोई अभिक्रिया नहीं होगी, और अगर ये दिया है आपको विकल्प में तो ये आपका आंसर होगा। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो ध्यान रखिएगा, अब आप हैं तैयार इस क्वेश्चन के लिए। ऐनीलीन का फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन या एसाइलेशन संभव नहीं है बच्चों।